जगत प्रकास नडड़ाजे पूर राष्टियत भ्यक्स और देश के सश्ची ग्रह मंत्रे मान्य स्यमित साजे पूर राष्टियत भ्यक्स केंद्रिय सड़क परिवहन और राजमार्ग विभाग के मंत्री मान्य नितिन गड़करी जी केंद्रिय मंत्री मान्य सी प्यूस गोयल जी केंद्रिय प्रेटन और संस्कृति मंत्री मान्य श्री जी किसन रेड़ी जे भारती जन्ता पार्टी तेलंगाना के अध्यक्स मान्य बंटी शंजय कुमार जे भारती जन्ता पार्टी के सभी मान्य मुख्य मंत्री केंद्रिय मंत्री गाण तेलंगाना के सभी पदादिकारी गाण और भाग्यनगर की इस बिसाल सभा में तेलंगाना के भाग्य को बदलने के लिए उपस्तित पिछले दो दिनों से पूरी भार्थी जन्ता पार्टी के पदाविकारी आधने प्रधान मंत्री मोदी जी के सानिध्य में इस भाग्य नगर में अपनी आगामी भावी योजना को ले करके जिस विराड चिंतन के कारेकरम के साथ बैठी है अभी कुछी देर में आधने प्रधान मंत्री जी का मार्ग दर्सन हम सब को प्राप्त होने वाला है आप सब की इतनी विसाल रेली को देखते हुए मैं सबसे पहले तेलंगाना के आप सभी कारेकरता भाईो बेहनों का हिर्दे से अविनंदन करता हूँ बाईो बेहनों आपका उत्सा हम सब को एक नई प्रेणा और एक न्या उत्सा प्रधान करता है तेलंगाना के अंदर जो कुसासन है जिस प्रकार की राजनितिक अराजकता पैदा करने का प्रियास हुआ है भारती जनता पार्टी के मिसन को रोकने के लिए जिस प्रकार की साजिसे हो रही है उन सब को बेनकाब करने के लिए आप सभी कारकरता भाईो बेहनों ने पिछली बार भाग्यनगर कॉर्परेशन चुना में अपनी ताकत का एसास कराया था और हमें विश्वास है कि आज पूरे देश के अंदर आदनिये प्रधान मंत्री जी के नित्रुतों में जो परिवर्तन देखने को मिला है वह आप सब के सामने है मुझे अस्थर होता है कि उत्तर प्रधेश जैसे राज्य में मानिये रक्सा मंत्री सी राज्यना सिंग जी मंच पर आए हैं उनका मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ भाईो बेनो पैतालीस लाग गरीबों के वक्तान बन्जावास बन जाते हैं उत्तर प्रधेश में छे करोड लोगों को आयुस्मान भारत के अंदर पांच लाग रुपे की सालाना वब स्वास्त बीमा का कबर मिलता है और करोना काल खंड में पिछले 28 महीनों से उत्तर प्रधेश के 15 करोड लोगों को डबल इंजन की सरकार है तो महीने में दो बार फिरी में रासन देने का काम भारती जनता पार्टी की सरकारे कर रही हैं लेकिन भाईो बेनो तेलंगाना के अंदर कोई भी केंद्रिय योजना को इमानदारी के साथ लागू करने की बात तो दूर अगर कोई केंद्रिय योजना लागू भी होती है तो इस योजना पर अपना ठपा लगाने का कुछित प्रियास भी होता है अब दिन दूर नहीं जब आपका उच्साफ एक बार फिर से उत्तर प्रदेश की तरज पर आधरिय प्रणान मंत्री मोदी जी के मार्ग दर्सन और नित्रतों में तेलंगाना में भी कमल खिलाने का कारे करेगा इसमें कोई संदेश नहीं होना चाहिए आज आप जान रहे हैं उत्तर प्रदेश में भारती जन्ता पार्टी की सरकार है तो वहाँ पे सुरक्सा भी है सुसासन भी है और उत्तर प्रदेश संब्रदी की एक नए मार्ग की और आगे बढ़ रहा है सबका साथ सबका विकास की भावना के इंडूप बिना भेद्वाव के सरकारी योजनाओं पे कारे हो रहा है अयोध्या में मर्यादा प्रसोतम भगवान सीराम का भग्य मंदिर का निर्मान का कार्यादने प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्सन में आगे बढ़ रहा है तो कासी में भगवान बिश्वनाद का पवित्र धाम बन करके देश और दुनिया को अपनी ओरा करसित कर रहा है पेसेवर अप्रादियों और माप्याओं के खिलाब कैसे कारवाई होनी चाहिए और सत्ता में रह करके सत्ता के खजाने को लूटने वालों के खिलाब किस प्रकार की कारवाई होनी चाहिए आज उत्तर प्रदेश उस प्रकार की कारवाई वहाँ पर बखो भी करने का कारे भी कर रहा है और इसलिए मैं आज के सौसर पर जब राष्टिय कारे कारवाई के समापन के उसर पर आदने प्रधान मंत्री जी के मारिग दर्सन और स्वागत के ले तेलंगाना के आप सभी भाई और बेनों ने अपार जन्समू के साथ भाग्य नगर के भाग्य को बदलने के ले इस विसाल रेली के साथ आप यहां पर उपस्तित हैं मैं आप सब का धिर्दे से अविननन करता हूँ और आपके साथ मैं भरपूर सयोग के ले आप सब को अस्वस्त भी करता हूँ बहुत भनेबाद जैहीन जैजै स्री राम थरवए ओने जैँ विसाल हमानुद आपनें आप से दोख को हैं महीद आपके से अस्वस्त पही adviser